भारत पूर विधान सभा में एक ऐसा भी गाओ है जहां पानी और सड़क की मुख्य समस्या है यहां पीने का पानी एक नाले से लाया जाता है इस पानी की वज़े से आए दिन ग्रामीड बिमारी का शिकार होते रहते हैं पिमारी से जूज रहे ग्रामीडों को अस्पताल तक पहुचानी के लिए उबर खाबर रास्ती का सहरा लेना पड़ता है पानी के लिए कितने दूराना पड़ते हैं आप लोगों को? मेरा समस्थी आई है पानी के लिए तकलीम मेरा हो रहा इतना दूरी ड़ी डेड़ किलो मीटर से दूरा जा रहा हम पानी एक टो हैं पान आया था मांगे थे तो उसे हो हेट बंक के लएकर दूसरे महले में खुदवा दिया दूसरे जगा कौन खुदवा दिया? SDM सहित कलेक्टर कुरिया तक कई बार लिखित में पानी के समस्या को लेकर आवेदन देकर ठक गए हैं लेकिन समस्या का समाधान नहीं हुआ है जिससे आज भी यहां के लोग मजबूर होकर कुन ढूंडी वो उपका का पानी लगभग एक से दो किलोमेटर की दूरी से लाकर पीते हैं वोई कोरिया के कलेक्टर ने बताया कि जिस ग्राम में पानी के समस्या रही है वहां हैंडपम बोर्वेल के माध्यम से पानी उपलब्द करानी का प्रयास जारी है पानी की विवस्ता पर निग्रानी रखे हुगए हैं और जहां-जहां हैंडपम खराब हो रहे हैं आन्य नर्जल योजना उसको दुरुस्त कर रहे हैं कुछ-कुछ इस्तानों पर बोरिंग बंद होने के जैसे एक पारा या दूसरे बारा में बंद होने की सिकायत आकि उसको थोरिंग बनवा भी रहे हैं जैसे माध्योली का समझ आठ पत्रों में और अन्य माध्यम से पता चला था तो वहां पर बोर भी कराया गया है ताकि लोगों को कोई दिक्कत नहीं हो इसके अलावा कछवाट वगरा अन्य गाउं के बारे में भी सुचना आ रही थी वहां भी हम लोगों ने मोर करा के पानी उपलब्द कराया है और निरंतर हमारी परकिरिया चल रही है कहीं कोई दिक्कत नहीं आने दिया जाए और पेजर उपलब्द कराया है